नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। पीएम नरेंद्र मोदी ने गुरुवार 24 जून 2021 को Delhi में Jammu Kashmir के राजनीतिक भविष्य के लिए विभिन्न राजनीतिक संगठनों से बात की। लेकिन इस बातचीत से ठीक पहले Jammu से ये मांग उठ रही थी कि पीडीपी अध्यक्ष Mehbooba Mufti को बैठक में ना बुलाकर Tihar Jail भेज दिया जाए। इस बातचीत में शामिल होने के लिए Jammu से नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला, कांग्रेस से गुलाम नबी आज़ाद और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर, बीजेपी से डॉक्टर निर्मल सिंह, कविंद्र गुप्ता और रविंद्र रैना, जबकि कश्मीर से अल्ताफ बुखारी और सज्जाद लोन जैसे कई नेता पहुंचे। लेकिन इस बैठक के शुरू होने से पहले ही Jammu में पीडीपी अध्यक्ष Mehbooba Mufti की गिरफ्तारी की मांग उठने लगी। महबूबा को Tihar Jail में भेजने की मांग को लेकर शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने Jammu में प्रदर्शन किया। एक प्रदर्शनकारी ने कहा कि यह आंदोलन Mehbooba Mufti के बयान के खिलाफ है, जो उन्होंने गुपकार गठबंधन दलों की मीटिंग के बाद दिया था। उनका कहना था कि कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान भी एक पार्टी है और उससे बातचीत की जानी चाहिए। उन्हें इस बयान के लिए जेल भेजा जाना चाहिए। प्रदर्शनकारियों ने आरोप लगाया कि जब जब पीडीपी अध्यक्ष Mehbooba Mufti ने पाकिस्तान के समर्थन में बयान दिए हैं, उसका नतीजा कश्मीर की सड़कों पर खून बिखेर कर हुआ है। उन्होंने कहा कि हाल ही में जो पाकिस्तान के समर्थन में महबूबा ने बयान दिया, उसके बाद कश्मीर में न केवल एक सीआईडी के इंस्पेक्टर को मौत के घाट उतारा गया, बल्कि एक मोबाइल की दुकान चलाने वाले आम नागरिक को भी आतंकियों ने मौत के घाट उतारा। शिवसेना ने भी ये आरोप लगाया कि पाकिस्तान के समर्थन वाले इन बयानों के चलते कश्मीर में धीरे-धीरे लौट रहा अमन बिगड़ रहा है। उन्होंने कहा कि महबूबा के इन्हीं बयानों से आतंकवादियों को प्रोत्साहन मिलता है और वो कश्मीर की सड़कों पर खून बहाते हैं। शिवसेना ने मांग की थी कि महबूबा को Delhi में बैठक के लिए नहीं बल्कि Tihar Jail में बंद करने के लिए बुलाया जाना चाहिए था। शिव सैनिकों ने मांग की थी कि अब महबूबा को Delhi से jammu Kashmir नहीं आने दिया जाना चाहिए और उन्हें वहीं Tihar Jail में बंद कर देना चाहिए। जी हाँ, बता दें कि बीते दिनों श्रीनगर में gupkar gang की मीटिंग हुई थी। मीटिंग के बाद Mehbooba Mufti ने मीडिया से बात की थी। तभी महबूबा ने ये कहा था कि jammu Kashmir के मसले पर सरकार को हर किसी से बात करनी चाहिए, पाकिस्तान से भी बात करनी चाहिए। हालांकि बाद में जब Mehbooba Mufti Delhi के लिए रवाना हुई तब उन्होंने ये कहा कि वो प्रधानमंत्री के साथ बात करने के लिए जा रही हैं, ऐसे में खुले मन के साथ ही चर्चा करेंगी। gupkar gang के नेताओं ने मीटिंग में अनुच्छेद 370, 35 ए समेत अन्य मसलों को उठाने की बात कही थी। Delhi में सर्वदलीय बैठक के मद्देनजर खासकर घाटी में आतंकी घटनाओं के इनपुट के बाद सुरक्षा एजेंसियों को अलर्ट किया गया।
अगले कुछ घंटों में कश्मीर में सुरक्षा बलों पर ग्रेनेड और आईडी हमले तथा हथियार लूट की घटनाओं को आतंकियों की ओर से अंजाम दिए जाने के इनपुट हैं। इसके बाद पूरी घाटी में सुरक्षा एजेंसियों को अलर्ट किया गया, साथ ही सुरक्षा प्रतिष्ठानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई। बताया जा रहा है कि सभी नेशनल हाईवे समेत तमाम सड़कों पर नाके बढ़ा दिए गए हैं। जगह जगह वाहनों की चेकिंग की जा रही है। इसके साथ ही सुरक्षा बलों के काफिले गुजरने वाले रास्तों और हाईवे से जुड़ने वाले रास्तों पर भी सतर्कता बढ़ाई गई है। रोड ओपनिंग पार्टियों को और गहनता के साथ छानबीन करने को कहा गया है। ड्यूटी के दौरान जवानों को पूरी तरह मुस्तैद रहने को कहा गया है। वहीं इन सबके बीच ध्यान देने वाली बात यह है कि जम्मू कश्मीर को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी की मीटिंग में हिस्सा लेने पहुंचे फारूक अब्दुल्ला ने गुपकार गठबंधन की सहयोगी महबूबा मुफ्ती के पाक से बातचीत वाले बयान से पल्ला झाड़ लिया है। दिल्ली पहुंचने पर फारूक अब्दुल्ला ने महबूबा मुफ्ती के बयान को लेकर कहा कि हमें पाकिस्तान के बारे में बात नहीं करनी है, बल्कि अपने वतन को लेकर चर्चा करनी है। अब्दुल्ला ने कहा कि हमें अपने वतन से ही मतलब है और उसके पीएम से ही बात करने के लिए हम यहाँ आए हैं। हालांकि फारूक अब्दुल्ला ने ये बताने से इनकार कर दिया था कि वो पीएम की मीटिंग में किस मुद्दे पर बात करेंगे। अब्दुल्ला ने पीएम मोदी की ओर से मीटिंग बुलाए जाने का भी स्वागत किया था। अब्दुल्ला ने कहा कि ये देर से आने लेकिन दुरुस्त आने जैसा है। अब्दुल्ला ने मीटिंग से पहले ये कहा था कि हम उम्मीद करेंगे कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री हम लोगों की बात को शांति से सुनेंगे और कोई ऐसा हल निकालेंगे जिससे राज्य में अमन कायम हो। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा था कि पीएम मोदी संग मीटिंग के बाद हम मीडिया को इस बारे में जानकारी देंगे कि हमने क्या प्रस्ताव रखे और क्या बात हुई। फारूक अब्दुल्ला ने पीएम मोदी से मांगों को लेकर कहा, हम चाहते तो आसमान हैं, लेकिन फिलहाल उनसे बात करेंगे ताकि राज्य में अमन कायम हो सके। फारूक अब्दुल्ला की ओर से महबूबा मुफ्ती के बयान से पल्ला झाड़ा जाना अहम है। बता दें कि इसी सप्ताह गुपकार अलायंस की मीटिंग के बाद महबूबा ने कहा था कि कश्मीर के मसले पर केंद्र सरकार को पाकिस्तान से भी बात करनी चाहिए। महबूबा ने कहा था, यदि सरकार अफगानिस्तान में तालिबान से बात कर सकती है तो फिर कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान से बात क्यों नहीं हो सकती। उनके इस बयान को Jammu में विरोध हो रहा है और गुरुवार सुबह ही डोगरा फ्रंट नाम के संगठन से जुड़े लोग सड़कों पर उतरे और महबूबा मुफ्ती को जेल भेजने की मांग की। जम्मू कश्मीर से 370 हटने के बाद आज पहली बार वहां के प्रमुख राजनीतिक दलों और केंद्र सरकार के बीच बैठक हुई। केंद्र सरकार की तरफ से बैठक के लिए जम्मू कश्मीर के 8 राजनीतिक दलों के 14 नेताओं को न्योता दिया गया था। इसमें ऐसे नेता भी शामिल थे जो पहले जम्मू कश्मीर को लेकर चीन की मध्यस्थता की बात करते थे।
ऐसे नेताओं में पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला भी शामिल हैं। कुछ तो ऐसे नेता भी थे जो यहाँ तक कहते थे कि जम्मू कश्मीर में कोई तिरंगा नहीं उठाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti ने भी ऐसा बयान दिया था। लेकिन आज केंद्र सरकार के साथ बैठक के लिए सभी राजी हो गए। खुद फारूक अब्दुल्ला और Mehbooba Mufti भी बैठक में शामिल हुए। लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों हो गया कि चीन के हस्तक्षेप और तिरंगा नहीं उठाने की बात करने वाले भी इस बातचीत के लिए तैयार हो गए। दरअसल 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर की राजनीति में बदलाव हुआ है और वहां पर विकास तेज गति से आगे बढ़ा है। खासकर पिछले एक साल में जम्मू कश्मीर में कई ऐसे सकारात्मक बदलाव हुए हैं जिस वजह से वहां अलग सुर में बात करने वाले नेताओं को भी केंद्र के साथ बातचीत के लिए बाध्य होना पड़ा। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल और गृह मंत्री अमित शाह की जोड़ी ने ऐसा काम किया जिससे सूबे में नकारात्मक बातें करने वाले दबाव में आ गए। अब आपको बताते हैं कि जम्मू कश्मीर में 370 हटने के बाद वहां कौन-कौन से मुख्य काम हुए। डीडीसी चुनाव की सफलता से पूरी दुनिया को संदेश मिला कि जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र काम कर रहा है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सधी हुई कूटनीतिक चाल चलते हुए पंचायत चुनाव का संदेश पूरी दुनिया तक पहुंचाया, जिससे पाकिस्तान के कश्मीर प्रोपेगेंडा की हवा निकल गई। पंचायत, ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट लेवल के प्लान बजट को मंजूरी देकर सीधे विकास कार्यों से जोड़ना, इससे अलगाववादी ताकतों का प्रोपेगेंडा कमजोर हुआ। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में तेजी लाकर लोगों को ये बताना कि जो काम बहुत पहले हो जाना चाहिए था वो अब हो रहा है। इससे पहले क्षेत्रीय दलों ने सिर्फ अपनी चिंता की, सूबे की नहीं। केंद्रीय योजनाओं को लागू किया गया। सिक्योरिटी और डेवलपमेंट के मुद्दे में कोई घालमेल नहीं हुआ। सुरक्षा बलों को अपना काम करने की खुली छूट मिली और प्रशासन ने विकास कार्यों पर फोकस रखा। युवाओं को रोजगार मिला, उन्हें विकास कार्यों से जोड़ा गया। इससे क्षेत्रीय नेताओं को अलग थलग पड़ने का डर सताने लगा। भ्रष्टाचार के मामले हों या देशद्रोह के, भ्रष्ट नेताओं पर सख्त कार्रवाई हुई, जिससे वो दबाव में आ गए। कोरोना महामारी से तैयारी में भी जम्मू कश्मीर देश के कई अन्य राज्यों की तुलना में आगे दिखा। एक भी दिन ऑक्सीजन बेड की कमी नहीं रही। डोर टू डोर वैक्सीनेशन की सफलता को महाराष्ट्र हाईकोर्ट ने भी जिक्र किया। सकारात्मक खबरों के लिए जम्मू कश्मीर का सुर्खियों में रहना सूबे के लोगों के लिए अच्छा और नेताओं के लिए दबाव में लाने वाला रहा। और प्रशासनिक फेरबदल के मार्फत स्वच्छ छवि वाले अधिकारियों के हाथ में कमान दी गई। सूबे के लोग प्रशासनिक भ्रष्टाचार और कम काम चोरी से बहुत त्रस्त थे, इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ा। सभी जिलों में डीसी और पुलिस अधिकारियों की नियुक्ति सीआईडी द्वारा तैयार उनके सीआर के आधार पर की गई, ना कि किसी प्रशासनिक या राजनीतिक सिफारिश पर। इससे भी वो नेता दबाव में आए जो अपने द्वारा बैठाए गए अधिकारियों के द्वारा मनमाफिक कार्य करते थे। तो जिस तरीके से गुपकार गठबंधन पीएम मोदी से कश्मीर पर बातचीत करने के लिए राजी हुआ, उससे ये बात एकदम स्पष्ट हो गई है कि इस गठबंधन के पास अब और कोई चारा भी नहीं था। ऊंट कितना भी ऊंचा हो, कभी ना कभी पहाड़ के नीचे आता जरूर है और इन लोगों के साथ भी यही हुआ है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।